नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को बताएंगे कि आप अपना स्कॉलरशिप का स्टेटस एक मिनट में कैसे चेक कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। एकदम आपको सटीक जानकारी के साथ बताएंगे कि आपका स्कॉलरशिप कैसे आप चेक कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हो सकता है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो हो सकता है। यदि आपका भी कोई प्रॉब्लम होगी स्कॉलरशिप में तो जल्द से जल्द उसको सही कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों करेक्शन की भी डेट आने वाली है। इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब लाइव आपको अपना scholarship status check करके दिखा देते हैं। तो दो दो scholarship status check करने के लिए दोस्तों आप सभी लोग अपना गूगल ओपन कर लीजिए। अपना वेब ब्राउज़र ओपन करने के बाद उसको डेस्कटॉप मोड पर ओपन करके दोस्तों आप सभी लोगों को वहां पर लिख देना है scholarship dot G O V dot in दो हज़ार बाईस स्टेटस। इतना लिखने के बाद दोस्तों जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, जो कि रिन्यूअल वाला ऑप्शन। यहाँ पर यदि आप रिन्यूअल कैंडिडेट यानी रिन्यूअल फॉर्म भरे हैं तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। यदि आपने नया रजिस्ट्रेशन किया है, फ्रेश कैंडिडेट है, तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे मैं यहाँ से रिन्यूअल वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, हमारे सामने जो ऑप्शन है वह ओपन हो गया है। यहाँ से दोस्तों अब आप सभी लोगों को जो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको डाल देना है। उसको डालने के बाद दोस्तों आप यहाँ से जो अपना पासवर्ड है सारी चीज़ों को यहाँ से जैसे ही यहाँ भर देंगे, उसके बाद यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है ओपन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आपको लॉगिन करके दिखा देते हैं। तो दोस्तों सारी डिटेल डालने के बाद दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वह ओपन हो जाएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिल रहा होगा कुछ इस प्रकार से आपको एक स्टेटस यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। बाकी जो मेन स्टेटस है दोस्तों उसको जानने के लिए दोस्तों आप सभी लोगों को तो दोस्तों उस स्टेटस को जानने के लिए आप सभी लोगों को यहाँ से थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ से एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, जो कि दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को करेंट स्टेटस का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप सभी लोगों को चेक करेंट स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर जैसे ही क्लिक किए करेंगे आपको एक नया पेज ओपन हो जाएगा और वहाँ पर जो आपका स्टेटस है दोस्तों वह शो होने लगेगा। तो चलिए आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे जो आपका स्टेटस है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप सभी लोग को जैसे कि आज की डेट देखने को दोस्तों मिल रही होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको सारे कुछ देखने के बाद यहाँ पर दोस्तों जो आप अपने स्टेटस है उसको देख सकते हैं कि कौन सा फॉर्म आपका कंप्लीट हुआ है, कहाँ पर आपका स्टेटस पेंडिंग है। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर mark mismatch enrolment roll number match with university uploaded data दिख रहा है। तो दोस्तों जैसा कि अभी की यह डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी के द्वारा पेंडिंग है, यह जल्द ही सही हो जाएगा। यदि नहीं सही होता तो दोस्तों जल्द ही जो आपका यहाँ से स्टेटस है उसको अपडेट कर दिया जाएगा। यदि फिर भी नहीं अपडेट होता तो करेक्शन की डेट जैसे ही आएगी दोस्तों आप यहाँ से अपना करेक्शन कर सकते हैं और जो अपना स्टेटस है उसको सही करवा सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। यदि कोई आपका डाउट हो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks for watching.